Welcome to SSC Made Easy. आप सभी से रिक्वेस्ट है कि इस वीडियो को पूरा देखिए। पूरा किस लिए देखिए, मेरे लिए नहीं, अपने लिए देखिए। अगर आप अपने लिए नहीं देख सकते तो जितने भी एसएससी एस्पायरेंट हैं या रेलवे एस्पायरेंट्स हैं उन सभी के लिए देखिए, क्योंकि ये जो हमारा आंदोलन होने जा रहा है एसएससी और रेलवे को लेकर और दूसरी सभी गवर्नमेंट, खास करके सभी गवर्नमेंट कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन को लेकर जो इस देश में हो रही है, सरकार के खिलाफ आंदोलन हो रहा है, कमीशंस के खिलाफ आंदोलन होने जा रहा है और ये एक बड़े लेवल पर आंदोलन है। ये कोई इंडिविजुअल आंदोलन नहीं है कि जो आप किसी एक पर इफेक्ट करेगा, और ये आंदोलन तभी सक्सेसफुल होगा जब आप सभी का साथ मिलेगा। आप सभी के साथ के बिना ये आंदोलन कुछ दिनों में ही खत्म हो जाएगा। तो सबसे पहले मैं वीडियो की शुरुआत करना चाहूँगा ये कहते हुए कि कौन चाहता है लड़ना, कि कौन चाहता है लड़ना पर साहब सहें और कितना, कौन चाहता है लड़ना पर साहब सहें और कितना। अब आप ही कहिए कि अब कितना सहा जाए कि एक एसएससी एस्पायरेंट और एक रेलवे एस्पायरेंट कितना और सहे इस सरकार की तानाशाही को। क्या सरकार ने इस देश के युवा को बुज़दिल समझ लिया है? और जहाँ तक शिक्षा के व्यापार का सवाल है तो शिक्षा के व्यापार का सवाल जो पूरा का पूरा क्रेडिट है वो सिर्फ और सिर्फ एक ही ऑर्गेनाइजेशन को जाता है या एक ही व्यक्ति को जाता है, कुछ भी कह लीजिए, वो है सरकार। सरकार ने ही शिक्षा का कॉमर्शियलाइजेशन किया है, सरकार ने ही शिक्षा को व्यापार बनाया है। आप लोग भले किसी और को क्रेडिट दे कि फलाना टीचर कोर्स बेच रहा है, फलाना टीचर ने शिक्षा को व्यापार बना दिया, बिल्कुल गलत बात है। सोची समझी साजिश के तहत बड़े बड़े प्राइवेट हाउसेस के साथ साठ गांठ करके ना कि सिर्फ कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन का मार्केट, बल्कि जो आपका एकेडमिक ईयर है, चाहे वो कॉलेज की बात कर लीजिए जाए, चार साल तीन साल का कॉलेज लाइफ, या कक्षा एक से प्राइमरी एजुकेशन, हाई स्कूल का एजुकेशन, कक्षा एक से लेकर बारह तक का एजुकेशन जो है वो पूरा का पूरा शिक्षा का साम्राज्य गवर्नमेंट ने ही बनाया है। जिस तरह से अलग अलग शिक्षा को अलग अलग पार्ट में गरीब लेवल पे और उच्च लेवल पर डिवाइड कर दिया गया है। लेकिन हम उस पर बात नहीं कर रहे हैं, हम बात कर रहे हैं कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की, कि आप देख रहे हैं कि सालों से किस तरह से कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन की तैयारी करने वाले स्टूडेंट्स की हालत गवर्नमेंट ने ख़राब कर दी है। ना ही वैकेंसी आ रही है, एग्जामिनेशन का अगर रिजल्ट डिक्लेयर किया जा रहा है, अगर एग्जामिनेशन वैकेंसी थोड़ी बहुत आ भी रही है तो टाइम से उसको कंडक्ट नहीं कराया जा रहा है। अगर कंडक्ट करा लिया गया तो एग्जामिनेशन का, का रिजल्ट नहीं डिक्लेयर किया जा रहा है। अगर रिजल्ट भी डिक्लेयर कर दिया गया उसके बाद ज्वाइनिंग नहीं दी जा रही है। और इन सभी बीच में अगर पेपर लीक हो गया, मामला कहीं फंस गया, तो, तो आप समझ लीजिए तीन चार साल उसमें चले ही जाने वाले हैं। और कई बार ऐसा देखा गया कि पेपर गवर्नमेंट जानबूझकर लीक कराती है, जिससे जानबूझकर मामला कोर्ट में जाए और मामला कोर्ट में जाने के बाद क्या होगा, जानबूझ के सिंपल सी बात है, अगर मामला कोर्ट में गया तो तारीख पे तारीख मिलेगी और चीज़ें दिनों दिन डिले होती चली जाएंगी, जिससे एक तरह से गवर्नमेंट का ही फायदा हो जाएगा कि गवर्नमेंट का रेवेन्यू भी बच जाए, नौकरी भी ना जाए और और एक तरह से लोगों के अंदर चला भी जाए कि गवर्नमेंट ने वैकेंसी निकाली लेकिन वो मामला कोर्ट में फंस गया। तो सब तरह से गवर्नमेंट खेलती है। तो ये समझ लीजिए हर चीज़ के पीछे गवर्नमेंट ही रिस्पॉन्सिबल है। आप सिर्फ एक बात समझिए, मैं पूरी बातों के बारे में बात करूँगा, आप सिर्फ एक बात समझिए। यहाँ तो सिर्फ बात हो रही है कि मान लीजिए कुछ हज़ार, आठ हज़ार, दस हज़ार वैकेंसी आई एसएससी में मान लीजिए। अब उस वैकेंसीज में भले तीस लाख फॉर्म भरे गए या पच्चीस लाख, बीस लाख फॉर्म भरे गए, हालांकि आजकल तो ऐसा माहौल चल रहा है कि दिनों दिन जो एसएससी की वैकेंसी में जो कैंडिडेट अप्लाई कर रहे हैं उनकी संख्या दिनों दिन दो तीन लाख घटती जा रही है। आप देखा होगा कि सीजीएल दो हज़ार में सबसे कम फॉर्म भरे गए थे। तो अगर मान लीजिए 20-25 लाख फॉर्म भरे जा रहे हैं तो 20-25 लाख लोगों के लिए एग्जामिनेशन कंडक्ट कराना, फिर उसका रिजल्ट जारी करना कोई बड़ी बात नहीं है। क्यों, किसकी कंपैरिजन में बोल रहा हूँ? कंपैरिजन में इस चीज़ से कर रहा हूँ, जब सरकार इलेक्शन लेती है, आपको पता होगा कि अठारह साल से हर ऊपर का हर व्यक्ति जो इलेक्शन में पार्टिसिपेट करता है और करोड़ों अरबों लोग, करोड़ करोड़ों लोग उसमें मतदान देते हैं और सही समय पर कुछ दिनों में, दस दिनों में रिजल्ट आ जाता है पूरा ऑल इंडिया लेवल पर बिना किसी प्रॉब्लम के। अगर सरकार उस बड़े लेवल पे इलेक्शन को ऑर्गेनाइज कर सकती है तो कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन को भी ऑर्गेनाइज करके उसका सही तरीके से रिजल्ट भी जारी कर सकती है बिना किसी चीटिंग के। लेकिन अगर ऐसा नहीं किया जा रहा है तो इसके पीछे सरकार की सोची समझी साजिश है। सरकार चाहती ही नहीं है कि वो ऐसा कोई काम करे जिससे कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन का मार्केट सुधरे। एक्चुअली सरकार चाहती है कि प्राइवेटाइजेशन करना। आपको पता होगा कि जो करंट गवर्नमेंट है ये प्राइवेटाइजेशन पर काफ़ी ज़्यादा जोर दे रही है। प्राइवेटाइजेशन, अब प्रश्न ये उठता है कि प्राइवेटाइजेशन पर जोर देने का कारण क्या है? कारण यही है कि आपको पता है कि गवर्नमेंट सुप्रीम जो हमारे संविधान है, संविधान के अकॉर्डिंग कुछ सत्तर पचहत्तर लाख रुपए से ज़्यादा आप इलेक्शन कैंपेन के लिए खर्च नहीं कर सकते। लेकिन आप सभी को पता है जितने भी ये नेता हैं, खास करके जो बीजेपी के या जो मोदी की जो रैलियाँ लगती हैं, रैलियाँ लगती हैं, उसमें एक एक रैली में करोड़ों रुपए खर्च होते हैं। ये करोड़ों रुपए कहाँ से आते हैं? ये करोड़ों रुपए प्राइवेट सेक्टर के द्वारा दिए जाते हैं इलेक्शन में। अगर गवर्नमेंट सरकार पावर में आज आ गई है तो जिन पार प्राइवेट सेक्टरों ने इनको सपोर्ट किया है तो उनका भी तो कुछ करना पड़ेगा, क्योंकि गवर्नमेंट जो इलेक्शन लड़े जाते हैं वो पैसे के दम पर लड़े जाते हैं, आपको इतना पता होना चाहिए। अगर गवर्नमेंट पावर में आई है, जिन प्राइवेट सेक्टरों ने गवर्नमेंट को पैसा देकर गवर्नमेंट को गद्दी पर बैठाया है तो उनके लिए भी गवर्नमेंट को कुछ करना होगा। तो इसीलिए ये प्राइवेटाइजेशन का पूरा जोर चल रहा है और जानबूझकर सिस्टम को इतना डिले ज़्यादा कर दिया जा रहा है, इतना कॉम्प्लिकेटेड बना दिया जा रहा है, जिसके कारण कुछ समय बाद एक एस्पायरेंट खुद ही इस सेक्टर में आना बंद कर दे गवर्नमेंट सेक्टर में, और सरकार बिना कुछ किए सरकार इन सभी चीज़ों में सफल हो जाए। लेकिन प्रॉब्लम यह है कि प्रॉब्लम तो कई सारी है, लेकिन आ, सबसे बड़ा प्रश्न ये है कि आपने देखा होगा कि SSC CGL 2017 SSC CGL 2017 में जब स्कैम सामने आया था, और ये सब चीज़ों का रिस्पॉन्सिबल कौन है? माना कि गवर्नमेंट ये सारी चीज़ें कर रही है, लेकिन इन सभी चीज़ों का रिस्पॉन्सिबल कौन है? और इन सभी चीज़ों का रिस्पॉन्सिबल मैं यूथ को ही मानता हूँ, क्योंकि एसएससी का जो यूथ है या रेलवे का जो यूथ है, आपको मान के चलिए लगभग दो ढाई तीन करोड़ जितना यूथ है पूरा का पूरा। और अगर ये ये जो यूथ है ना दो ढाई करोड़, ये दो ढाई करोड़ अगर आ गया सामने तो आप तो समझ लीजिए पूरी दुनिया उखड़ जाएगी। लेकिन हम उतना भी नहीं मान के चल रहे हैं, हम खाली मान के चल रहे हैं दस लाख। अगर दस लाख स्टूडेंट्स ग्राउंड के लेवल की बात नहीं कर रहा हूँ, ऑनलाइन लेवल पर जो सक्रिय हो जाए, मोबाइल के थ्रू, लैपटॉप के थ्रू, जो सोशल मीडिया के थ्रू अगर दस लाख लोग स्टूडेंट सक्रिय हो जाए ना, तब भी पूरी दुनिया में हाहाकार मच जाएगा। गवर्नमेंट तो इंडियन गवर्नमेंट और ये जो चाय वाला है तो बहुत दूर की बात है। लेकिन अगर हम बात करें कि ये सारी चीज़ों का रिस्पॉन्सिबल कौन है, अगर हमारे साथ इनजस्टिस हो रहा है, जस्टिस नहीं मिल रहा है, तो इन सारी चीज़ों का रिस्पॉन्सिबल कौन है? चीज़ों का रिस्पॉन्सिबल यूथ हुआ था। तो 2017 में प्रोटेस्ट होने का अगर कुछ लोगों को पता होगा, कुछ लोगों को नहीं पता होगा, तो मैं आपको डिटेल में बताता हूँ कि 2017 में प्रोटेस्ट होने का कारण एसएससी में स्टार्ट हुआ था सीजीएल 2017 प्री पेपर से, जिसमें एसएससी ने रिजल्ट पब्लिश किया। रिजल्ट जब एग्जामिनेशन चल रही थी, जब एग्जामिनेशन प्री की कंडक्ट की जा रही थी, उस समय ये आसान आ रहा है, कोई पेपर बहुत ज़्यादा टफ आ रहा है। उसी समय एसएससी से गुहार लगाई गई, एसएससी कहा गया कि एक पेपर बहुत ज़्यादा आसान आ रहा है, दूसरा पेपर बहुत ज़्यादा टफ आ रहा है, तो एक नॉर्मलाइजेशन कर दिया जाए जिसमें जिनका पेपर टफ शिफ्ट में है उनको नुकसान ना हो। लेकिन एसएससी ने यह बात नहीं मानी और एसएससी ने सोचा कि स्टूडेंट्स क्या कर लेंगे। तो उसके बाद राजू भाई सामने आए, कुछ स्टूडेंट सामने आए, टीम बनाए, फंड इकट्ठे किए गए और मामला चला गया कोर्ट में। कोर्ट में जब ये मामला गया तो मामला चल ही रहा था, उसी के बीच SSC CGL 2017 मेंस का पेपर लीक हो गया और पेपर लीक होने के बाद सीजीओ प्रोटेस्ट, सीजीओ कॉम्प्लेक्स पर प्रोटेस्ट स्टार्ट हुआ और वहाँ पर जब प्रोटेस्ट चल रहा था उस समय बहुत सारे कैंडिडेट ने पार्टिसिपेट किया, उनका धन्यवाद। लेकिन ये आंदोलन बिल्कुल ही असफल रह गया। आपको पता होगा कि किस तरह से कितने बड़े लेवल पर स्कैम हुआ, सारे प्रूफ दिए गए, किन लोगों ने नकल की उन लोगों के बारे में बताया गया, उनके कॉन्टैक्ट नंबर दिए गए। सीबीआई ने जो फाइंडिंग निकाली उसमें सीबीआई ने भी माना कि पेपर लीक था, लेकिन उसके बाद भी पूरा का पूरा केस रफा दफा हो गया। अब उसमें अब स्टूडेंट्स गलती किसके देते हैं? स्टूडेंट गवर्नमेंट की गलती देते हैं, कोर्ट की गलती देखते हैं, या जिस वकील को हमने हायर किया वो वकील बिक गया तो उसकी गलती देखते हैं। लेकिन सबसे बड़ा इसमें गलती स्टूडेंट्स की है। क्यों ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ? उसका कारण यह है कि जब सीजीओ कॉम्प्लेक्स पर प्रोटेस्ट चल रहा था उस समय एक यूथ का वो एक वो मुखर्जी नगर में दो लाख कैंडिडेट रहते हैं, लेकिन वहाँ पर पचास, जिस दिन बहुत ज़्यादा स्टूडेंट्स को बुलाया जाता था सभी टीचर्स के द्वारा, उस दिन मुश्किल से पाँच से दस हज़ार स्टूडेंट्स वहाँ पर इकट्ठे होते थे। बाकी स्टूडेंट्स कभी इकट्ठे होते ही नहीं थे। वो घर पर बैठ के सिर्फ मोबाइल के थ्रू, व्हाट्सएप के थ्रू, यूट्यूब के थ्रू, फेसबुक के थ्रू वीडियो देखते थे। वो ग्राउंड लेवल पर आना नहीं चाहते थे। अगर वहाँ पर मास लेवल में पचास हज़ार एक लाख की पब्लिक इकट्ठी हुई होती तो यह आंदोलन आज एसएससी का रेलवे और सारी सारे गवर्नमेंट सेक्टर में रिफॉर्म हो गया होता। लेकिन वो आंदोलन असफल रहा उन स्टूडेंट्स के कारण जो घरों में बैठे थे, जो खुद अपने आवाज़ उन्होंने कभी अपने लिए आवाज़ नहीं उठाई थी। तो यहाँ पर भी आज आज आपको एक और मौका मिल रहा है कि अब तो आपको ग्राउंड लेवल पर ही नहीं जाना है, आपके पास जो मोबाइल है, जिन टिकटॉक और ये सब चीज़ों का आप दिन भर यूज करते हैं, इन सभी चीज़ों का यूट्यूब, फेसबुक, इंस्टाग्राम, इन सभी चीज़ों का यूज करके ही आपको अपनी बातों को रखना है। जो या जो लोग लड़ रहे हैं या ट्विटर पर ट्रेंडिंग करना है, उन सभी सबको सपोर्ट करना है, जिससे ऑनलाइन माहौल बनाया जा सके। आपको पता होगा कि डिजिटल मीडिया में सबसे बड़ी ताकत है, जो एक तरह का मेन स्ट्रीम मीडिया है वो पीछे हट हट चुका है और आने वाले कुछ सालों में मेन स्ट्रीम मीडिया बिल्कुल पूरी तरह से खत्म हो जाएगा और डिजिटल इंडिया का डिजिटल मीडिया है, जो डिजिटल इंडिया है, इसका ही राज रहेगा और यही सबसे बड़ी पावर है और इस सोशल मीडिया को हमें हथियार के रूप में उपयोग करना होगा। और जो और क्या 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 करना है, जैसे आपको पता होगा जो एसएससी है, कुछ लोगों को डाउट है कि एसएससी जो है एक अलग ऑर्गेनाइजेशन है। माना कि एसएससी जो है कॉन्स्टिट्यूशनल बॉडी नहीं है, फिर भी एसएससी, कुछ लोग सोचते हैं कि एसएससी डीओपीटी के अंडर में आती है। बिल्कुल नहीं, बिल्कुल गलत बात है। एसएससी डीओपीटी के अंडर में बिल्कुल नहीं आती है, बल्कि ये पीएमओ के अंडर, सीधा का सीधा प्राइम मिनिस्टर के अंडर में आती है। मतलब एसएससी में क्या होगा क्या नहीं होगा ये प्राइम मिनिस्टर के सिग्नेचर के बाद, उनकी सहमति के बाद ही डिसाइड होता है। तो इतनी सारी आवाज़ उठाने के बाद कि एसएससी का रिजल्ट टाइम पर लाया जाए, एसएससी में वैकेंसी बढ़ाई जाए, इन सभी चीज़ों को न देखते हुए ना ही वेटिंग लिस्ट लाई जा रही है, ना ही कुछ किया जाए, तो मतलब ये सब प्राइम मिनिस्टर की परमिशन से हो रहा है। प्राइम मिनिस्टर को कुछ नहीं पड़ी है कि आपके एसएससी या रेलवे स्टूडेंट्स का फ्यूचर क्या होगा। और रही बात जो वैकेंसीज की, आपको पता होगा कि 2014 तक एसएससी में कंपटीशन कम था। कंपटीशन कम होने का सबसे बड़ा कारण वैकेंसीज भी थी। चौदह हज़ार, सोलह हज़ार, अठारह अठारह हज़ार इतनी सारी वैकेंसीज आती थी। और आज का एक वक्त है कि जब वैकेंसी रह गई है मात्र आठ हज़ार। और मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में बताया भी है वेटिंग लिस्ट का, अगर आपने नहीं देखा है जाके उसको देखिए कि वेटिंग लिस्ट को मैंने बहुत ही अच्छे से एक्सप्लेन किया है कि किस तरह से जो एसएससी में मान लीजिए SSC CGL में आठ हज़ार वैकेंसी आ भी रही है तो वो आठ हज़ार खाली दिखावटी वैकेंसीज है। एक्चुअली में जो वैकेंसीज है वो तीन हज़ार से साढ़े तीन हज़ार से चार हज़ार तक ही है।
बाकी चार हज़ार जो वैकेंसीज हैं वेटिंग लिस्ट न होने की वजह से जो ऑलरेडी सेलेक्टेड स्टूडेंट्स हैं जो पिछले तीन साल से अलग अलग एग्जामिनेशन में सेलेक्ट हो रहे हैं और उसमें से कोई एक एग्जामिनेशन में को वो चूज करेंगे जहाँ पर उनको जॉब करनी, तो बाकी जगह जहाँ पर वो सेलेक्ट हुए हैं वो वैकेंसी खाली रह जाएगी, उसको गवर्नमेंट खत्म कर देगी और वेटिंग लिस्ट न होने की वजह से वो वैकेंसी किसी और स्टूडेंट्स को दी भी नहीं जाएगी। तो इन सभी चीज़ों के कारण ही कॉम्पिटिशन बढ़ रहा है, कट ऑफ बढ़ रहा है और हमें लग रहा है कि कॉम्पिटिशन सच में लोग मतलब बहुत ज़्यादा लोग अट्रैक्ट हो रहे हैं गवर्नमेंट सेक्टर की तरह। आपने देखा होगा कि दिन प्रतिदिन जो फॉर्म है उसको फिलअप करने की संख्या घटती जा रही है, क्योंकि लोगों का यहाँ से विश्वास उठ गया है और सरकार यही चाहती है कि लोगों का धीरे धीरे इस सेक्टर से विश्वास उठ जाए। लेकिन फिर भी कट ऑफ हाई जा रहा है। कट ऑफ हाई जाने का कारण यही है, धांधली हो रही है, वेटिंग लिस्ट नहीं है और जिसके कारण कैंडिडेट सेम कैंडिडेट बार बार चीज़ें मतलब एक ही पेपर को बार बार दे रहे हैं। और रेलवे की हिस्ट्री की बात है तो आपको रेलवे का तो जग जाहिर है, आठ सौ रुपये का वादा और रिटर्न करने का वादा करके सरकार गायब हो चुकी है और उस चार सौ रुपये का इंटरेस्ट लेके ये अरबों रुपये बना चुके हैं, अरबों रुपये का रहे हैं। और यही सब पैसे काम आएंगे जब ये लोग नेता खरीदने जाएंगे, खरीद फरोख्त होगी नेताओं की, तो यही सारे पैसे इस इन सभी। आपने सुना होगा कि प्राइम मिनिस्टर ने कभी प्राइम मिनिस्टर ने भी कहा है कि इस देश का युवा 65% जो पॉपुलेशन है वो यूथ की पॉपुलेशन है और ये यूथ सबसे पावरफुल है। तो शायद उन्होंने लगता है कि उन्होंने यूथ की पावर देखी नहीं है, तो यही एक मौका आपको दिया जा रहा है फिर से। हालांकि भले सीजीएल 2017 के समय में आप लोगों ने सपोर्ट न किया हो, लेकिन इस बार आपको करने की पूरी ज़रूरी ज़रूरत है। भले इस बार जो सिक्सटी फाइव परसेंट इस 65% यूथ की पावर आप सभी को सरकार को दिखानी होगी। और कैसे दिखानी होगी, ये कोई एक दिन में दिखानी नहीं है कि एक दिन ट्विटर कैंपेन चला लिया उसके बाद गायब हो गए। ये जो लड़ाई है ये शुरू हो चुकी है दो दिन पहले से और ये महीनों तक चलेगी, महीनों तक इसको ट्रेंडिंग में चलाना है। और का जो आज से लेकर जो स्टार्टिंग का अभी आज से जो पाँच दिन है, ये पाँच दिनों में आपको सबसे ज़्यादा एक्टिव रहना है। और सबसे ख़ास बात है कि एक सितंबर को यहाँ पर एक सितंबर को ग्यारह बजे एक सितंबर को 11 बजे ट्विटर कैंपेन चलाया जा रहा है, hashtag S S C declare C G L result. अब हो सकता है कि आप सब में से कई सारे स्टूडेंट्स हो जिनका कोई भी रिजल्ट पेंडिंग ना हो, जो पास ना हुए हों या जिनका एग्जामिनेशन देना बाकी हो, जिन्होंने प्रिपरेशन स्टार्ट की हो, उनको भी पार्टिसिपेट करना है। ऐसा नहीं कि अगर उन्होंने उनका रिजल्ट नहीं है तो उनको पार्टिसिपेट नहीं करना है। सभी को आपको अपनी प्रेजेंट दिखानी है, वीडियो को ट्रेंडिंग में लाना है। अगर सोशल मीडिया पर हर जगह एक ही चीज़ होगी तो सभी गवर्नमेंट को झुकना ही पड़ेगा, गवर्नमेंट को झुकना ही पड़ेगा आप सभी के सामने। और सीईटी पर ध्यान मत दीजिए, सीईटी अभी बहुत दूर है, दो हज़ार किस बोला है, आपको पता है कि 2019 की परीक्षा 2020 में भी नहीं हो पाई है। तो उसी की तरह से आप सी ई टी 2021 लीजिए, वो पता नहीं कब होगी, सरकार उसको में अभी पहले एक्सपेरिमेंट करेगी कि वो लागू हो रहा है कि नहीं लागू हो रहा है। और क्या आपको क्या लगता है कि जो सी ई टी आ जाएगा तो सी ई टी आने के बाद एसएससी की प्रॉब्लम ख़त्म हो जाएगी? सी ई टी तो खाली एक प्री एग्जामिनेशन है, उसके बाद जो मेंस का रिजल्ट देना है, एक पेपर सेट करना है और जो ज्वाइनिंग देनी है वो सब एसएससी को ही देनी है। अगर एसएससी में वेटिंग लिस्ट होगी नहीं तो सी ई टी उसमें क्या कर लेगी? सी ई टी का एसएससी से कोई मतलब नहीं है, ये खाली आपको, आपको जिन लोगों को जो नए स्टूडेंट्स हैं यूट्यूब पे थोड़ी बहुत वीडियो देख के गुमराह हो चुके हैं, उनको सी ई टी बहुत बड़ी चीज़ लगती है। एक्चुअली सी ई टी से वैकेंसीज और घट जाएंगी, ऐसा मैं आपको बोल रहा हूँ कि एक साथ वैकेंसी आएगी, सी ई टी से वैकेंसी घटने वाली है, सरकार बहुत अच्छे से ये खेल रही है। तो आप सभी से यही रिक्वेस्ट है कि यूनाइट रहिए। ट्विटर कैंपेन जो चलाया जा रहा है, सबसे पहले 1 सितंबर को उसमें पार्टिसिपेट आप सभी को करना है। जितनी वीडियोस आ रही हैं इस वीडियो को आपको शेयर करना है अधिक से अधिक स्टूडेंट्स तक। मैं कभी वीडियो शेयर करने के बारे में नहीं बोल रहा हूँ, लेकिन इस तरह की सारी वीडियोस को मैं आपको बोलूँगा कि आपको शेयर करना है। व्हाट्सअप ग्रुप में, टेलीग्राम ग्रुप में, फेसबुक पे, आपको जहाँ ठीक लगे वहाँ पर। ट्विटर पे आपका अकाउंट नहीं है तो ट्विटर पे अकाउंट बना लीजिए। और जो हमारा हैशटैग है, hashtag S S C declare C G L result या speak up for S S C railway students, ये दोनों हैशटैग आपको हर जगह यूज करने हैं। और आगे की जो प्रोग्रेस होगी धीरे धीरे मैं आपको सारी चीज़ें बताऊंगा। प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।